नीट एग्जाम 2024 में जिस तरीके के सवाल उठे और उन सवालों के जवाब अब सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अलावा 24 लाख बच्चे जो हैं वो पूछ रहे हैं कि आखिर ऐसा संभव कैसे हो पाया। रिपब्लिक की टीम हर ग्राउंड रिपोर्ट कर रही है, हर फैक्ट को जानने की कोशिश कर रही है।
हम ये भी बोलेंगे कि जो ग्रेस मार्क्स वाला मुद्दा है और जो ये लीकेज वाला मुद्दा है, इनको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये बिल्कुल जुड़े हुए हैं साथ साथ। ऐसा भी हो सकता है कि जो ग्रेस मार्क्स दिलाए गए हैं जिन सेंटर पे, वो भी एक स्ट्रेटेजी का पार्ट हो। 2023 में करीब 20 लाख पचास हजार बच्चा बैठा था। ये संख्या बढ़कर 2024 में 2024 में संख्या करीब करीब 24 लाख हो गई। पिछली बार 1742 बच्चे थे, इस बार 8000 है।
हम्म। मतलब 680 में 1742 बच्चे रैंकिंग थी 2023 में, इसमें 8874।
बयालीस रैंकिंग और इस बार 8000 है। आप समझिए कि कितने गुना, पाँच गुना छह गुना से भी ज्यादा बच्चा एकदम से इंटेलिजेंट हो गया, 500 600 टाइम्स।
नीट एग्जाम 2024 में जिस तरीके के सवाल उठे और उन सवालों के जवाब अब सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अलावा 24 लाख बच्चे जो हैं वो पूछ रहे हैं कि आखिर ऐसा संभव कैसे हो पाया। रिपब्लिक की टीम हर ग्राउंड रिपोर्ट कर रही है, हर फैक्ट को जानने की कोशिश कर रही है और इसीलिए हम पहुँचे हैं कोटा। शिक्षा का क्षेत्र है, देश विदेश के बच्चे यहाँ आते हैं, तैयारी करते हैं और देश भर के तमाम जो बच्चे हैं यहाँ आकर के नीट की तैयारी करते हैं। इसलिए कोटा आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। हम अलग-अलग सेंटर्स पे भी गए जहाँ एग्जामिनेशन हुए, जहाँ पे गड़बड़ियाँ थी, उन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए हम पहुँचे हैं मोशन। और मोशन में सीईओ जो हैं, फाउंडर हैं नितिन विजय जी, उनके साथ में मैं सर सबसे पहली चीज़ ये है कि बहुत सारे सवाल खड़े हुए और रिसेंटली जो वर्डिक्ट आई है सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने कहा कि पंद्रह बच्चों के ग्रेस मार्क्स जिनको दिए गए थे उनके ग्रेस मार्क्स रद्द करके उनको वापस से परीक्षा दिलाई जाए और 30 जून को रिजल्ट घोषित किया जाए।
मेरे हिसाब से ये जो पूरी मीडिया ने मुहिम छेड़ी, हम सब लोगों ने मुहिम छेड़ी, सबसे पहले हमने PIL दर्ज करी। PIL दर्ज करने के बाद जो ये वर्डिक्ट आया है, ये बहुत खुशी का विषय है कि सुप्रीम कोर्ट ने समर वेकेशन में भी बेंच ने संज्ञान ले लिया है। पर इसमें अभी भी कुछ और बातें हैं जो करना जरूरी हैं। हम ये समझें कि 23 जून को एग्जाम कराकर 30 जून को अगर nta वापस रिजल्ट दे सकता है तो सिर्फ पंद्रह को ही क्यों? क्योंकि असलियत में पूरे एग्जाम को अगर आप देखेंगे तो अन्याय सिर्फ इन पंद्रह की वजह से नहीं हुआ है, अन्याय लीकेज की वजह से हुआ है, कई सेंटर्स पे टाइम लॉस की वजह से हुआ है। क्या सेंटर सिर्फ एक सेंटर पे गड़बड़ी हुई थी? नहीं, ये पंद्रह सिर्फ और सिर्फ वो बच्चे हैं जिन्होंने कंप्लेन फाइल करी थी, ऐसी बहुत सारी कंप्लेन फाइल करी थी रजिस्टर्ड, पर उनको ये नहीं पता था बाकी बच्चों को कि कंप्लेन फाइल करने पे उन्हें ग्रेस मार्क्स मिलेंगे। तो जिन्होंने कंप्लेन फाइल नहीं करी उनकी क्या गड़बड़ी हुई, उनका क्या होगा। दूसरी बात, डेटा बहुत अच्छे से बता रहा है कि इस बार पेपर लीक हुआ है, इतनी एफआईआर दर्ज हुई हैं, इतने प्रूफ्स अवेलेबल हैं। कल पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट में हमारी एक और हियरिंग आएगी। जब एक और हियरिंग आएगी तो उसमें हम लीकेज के मामले को उठाने का पूरा प्रयास करेंगे।
आपने PIL जो दायर की है उसमें पेपर लीक का सबसे बड़ा मुद्दा आपने उठाया है, उसमें लिखा है कि पेपर लीक की वजह से ही ये सारी गड़बड़ियां हुई हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, हमने पेपर लीक के कुछ प्रूफ्स जो हैं हमने हमारे लॉयर्स के साथ मिलकर उनको तैयार कर लिया है। और दूसरी बात, जब हम हियरिंग पे आएंगे तो उस बात को उठाएंगे, क्योंकि पहली लड़ाई अपन लोग जीत चुके हैं। और हम ये भी बोलेंगे कि जो ग्रेस मार्क्स वाला मुद्दा है और जो ये लीकेज वाला मुद्दा है, इनको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये बिल्कुल जुड़े हुए हैं साथ-साथ। ऐसा भी हो सकता है कि जो ग्रेस मार्क्स दिलाए गए हैं जिन सेंटर पे, वो भी एक स्ट्रेटेजी का पार्ट हो उन बच्चों को पास कराने का पैसा लेकर।
रिपब्लिक की टीम सवाई माधोपुर के उस सेंटर पे पहुंची थी और उन्होंने पुख्ता जानकारी जुटाई और सारी चीज़ें जब देखी ग्राउंड रिपोर्ट में कि फॉल्ट जो था वो nta का था और nta के वजह से वो पेपर जो था वो दोबारा हुआ, सेम डे हुआ, दो बजे से पेपर शुरू होना था, दो चौदह पे हंगामा हुआ, हिंदी से इंग्लिश का पेपर और इंग्लिश वालों को हिंदी का पेपर बांटा गया, छः से और साढ़े नौ बजे तक वापस से पेपर हुआ। लेकिन उन 120 के साथ साथ में वो बच्चे भी थे जो उस प्रेशर में, उस हंगामे के बीच पेपर दे रहे थे, एग्जाम दे रहे थे, लेकिन उनको ग्रेस मार्क्स नहीं मिला, किसी भी को भी नहीं मिला।
सवाई माधोपुर के लिए स्पेशली मुझे ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में शायद ये बात हियरिंग पे नहीं गई है, मल्टीपल हियरिंग होगी, तो सवाई माधोपुर के लिए स्पेशली हमें ये बोल देना चाहिए, क्योंकि ये सवाई माधोपुर में डिस्क्रिपेंसी हुई थी, तो सवाई माधोपुर के जितने भी बच्चे हैं उनको ऑप्शन दे देना चाहिए कि जो भी उनमें से दोबारा पेपर देना चाहें तेईस जून को वो पेपर दे दें। जितने भी बच्चे हैं वो तेईस जून को वापस पेपर दे। सवाई माधोपुर में क्यों डिस्क्रिपेंसी हुई है? आप सोचिए, आप अगर पेपर देने गए, हंगामा हो रहा है, आप कैसे पेपर देंगे? तो मेरे
रिपब्लिक ने इस मुद्दे को उठाया है कि सवाई माधोपुर के जो बच्चे हैं उनमें वो प्रेशर में परीक्षा दे रहे थे और जो 120 बच्चे थे जिनका टाइमिंग दो से पांच था, साढ़े पांच था, वो छह बजे से और उसके बाद साढ़े नौ बजे तक पेपर दे रहे थे, तो उस प्रेशर में उन सारी चीजों में
सर उस प्रेशर में एफिशिएंसी आना बिल्कुल संभव नहीं है। और जहां हम जानते हैं कि एक एक नंबर पर, एक एक नंबर पर आप देखिए, यहाँ पे एक एक नंबर पर दो दो हज़ार, चार चार हज़ार बच्चे हों, उसमें अगर एक सवाल भी आपका गड़बड़ हो गया है उस प्रेशर की वजह से, तो शायद आप डॉक्टर बनने से चूक गए हैं।
हम कुछ डेटा जो है वो भी अपने दर्शकों को दिखाना चाहते हैं कि 2023 में क्या था और 2024 में क्या चेंज हो गया, neet के जितने परीक्षार्थी थे उनमें कैसे चेंजेस मिला है। सर कुछ बताएंगे एक बार नंबर्स को?
मैं आपको पहले मैं आप, मैं आपको बताना चाहता हूँ, पहले आपको बताऊं कि 2023 में 2023 में करीब बीस लाख पचास हजार बच्चा बैठा था।
हम्म।
ये संख्या बढ़कर 2024 में 2024 में संख्या करीब करीब 24 लाख हो गई। हम मान रहे हैं कि ये संख्या बढ़ी करीब करीब साढ़े तीन लाख के आसपास, तीन साढ़े तीन लाख के आसपास ये संख्या बढ़ी, पर ये कोई डबल या ट्रिपल नहीं हो गई है।
हम्म।
पर अगर आप देखें, अच्छा पेपर का स्तर, जितने भी शिक्षाविद हैं, जितने भी जानकार हैं, उनसे अगर आप पूछेंगे तो पेपर का स्तर लगभग वैसा ही था जैसा 2023 में था,
मतलब तेईस और चौबीस में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं था पेपर में।
बिल्कुल ज्यादा कोई खास फर्क नहीं था। और ये जो संख्या बल बढ़ रही है ये कोई नई बात नहीं है, ये पिछले तीन साल चार रूटीन है, it is a routine part.
ये रूटीन है।
अब अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे सर, देखिए 680, 680 जो बेसिकली नंबर है, आप समझें 680 पे पिछली बार 1742 बच्चे थे, इस बार 8000 है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक
मतलब 680 में 1742 बच्चे रैंकिंग थी 2023 में।
बयालीस रैंक थी और इस बार 8000 है।
इसमें 8874 है।
आप समझिए कि कितने गुना, पांच गुना छह गुना से भी ज्यादा बच्चा एकदम से इंटेलिजेंट हो गया, 500 600 टाइम्स। क्या इसी साल बच्चा इतना पैदा इंटेलिजेंट हो गया? ये होना संभव नहीं है, ये गले नहीं उतरता है।
ये पूरे देश का डेटा है।
ये पूरे देश का डेटा, ये 620 पे आप कोई भी डेटा उठाइए आप, और अपर रैंकिंग में ज्यादा दिखाई देगा आपको, लोअर में दिखेगा, क्योंकि जिन्होंने चीटिंग करी है वो तो अपर में ही आएंगे ना सिलेक्शन होने वाली जगह पे। 620 पे आप देखिए 18,000 रैंक थी, इस बार ये उठकर अट्ठावन हजार सात सौ तिहत्तर चली गई, डिफरेंस चालीस हजार का है।
मतलब कि जो 620 जिनके मार्किंग थे 2023 में, वो बच्चे थे अट्ठारह 2023 में, जो अब 2024 में बढ़ के हो गए अट्ठावन और 40,000 का डिफरेंट आया।
हाँ, अट्ठावन डिफरेंस आ गया। इतना डिफरेंस आना, 300% का डिफरेंस आना, ये संभव नहीं है। इसका मतलब जो पटना की एफआईआर, गुजरात की एफआईआर, जगह जाके जहां पे एफआईआर हुई है कि
गुजरात का आपने ज़िक्र किया तो एक वाक्य सामने आया कि उड़ीसा का एक जो स्टूडेंट था, बच्चा था, वो गुजरात एग्ज़ाम देने के लिए आया, जबकि दूरी बहुत ज़्यादा है, भाषा एकदम मैच नहीं करती।
बच्चा वो गुजरात एग्जाम अलग है। ये साफ साफ बताता है कि इसका मतलब कुछ सेंटर्स जो है कॉम्प्रोमाइज हुए हैं, जो सेंटर्स कॉम्प्रोमाइज हुए हैं वहां पे मैलिफाइड इंटेंशन से एग्जामिनेशन।
क्या ऐसा पहले भी संभव हुआ है, देखने को मिला है कि कोई उड़ीसा का बच्चा गुजरात देने को आया हो या कोई साउथ का बच्चा यहाँ नॉर्थ में देने को?
देखिए मैं आपको बताऊं तो ऐसा हो सकता है कि हर साल पाँच दस बीस पच्चीस बच्चों के साथ ऐसी चीटिंग करवाई जाती हो, पर वो डेटा इतना छोटा होता था कि उसे डेटा से पकड़ पाना संभव नहीं होता था।
हम्म। ओके।
मैं ये नहीं बोलता कि ऐसा नहीं हो सकता होगा, पहले हुआ होगा, पर इस बार वो धांधली इतनी बड़ी हुई है जो कम से भी कम मेरा व्यक्तिगत मत है कि 20 से पच्चीस हजार बच्चे ऐसे हैं जो डॉक्टर बन सकते थे।
लेकिन नितिन लेकिन नितिन जी, अब 620 तो हमने मार्किंग देख ली, लेकिन 600, 500, 400 वाली अगर मार्किंग देखें तो कितना डिफरेंट आ रहा है?
मैं, मैं इसके लिए, मैं क्यों इसकी बात बता रहा हूं आपको, what is, what is really important कि जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के जो बच्चे होते हैं उनको लगभग लगभग इस 600 के मार्क के ऊपर कॉलेज मिलता था 2023 के ऊपर। कुछ स्टेट में 580 तक भी जाता था, पर 600 वो मार्क है जिसके ऊपर लगभग बच्चे जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी एनसी लगता था हाँ मैं कहीं ना कहीं डॉक्टर तो बन जाऊंगा,
जो मिडिल क्लास फैमिली से आता था, जिसके बहुत संसाधन बहुत सीमित होते थे और जो अपनी मेहनत के बल पे इस मार्क को लेकर के आता था 580 को, और वो चाहता था कि गवर्नमेंट कॉलेज उनको मिल जाए।
उनको मिल जाए तो उन्हें मिल जाया करता था, क्योंकि तीस चालीस हजार सीटें होती थी जो प्रॉपरली मिल जाया करती थी।
हाँ जी।
इस बार वो हो गई एट्टी वन थाउज़ेंड इक्यावन हज़ार हो गई। यानी कि ये कहानी अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो इस बार जो 600 पे पिछली बार मिला करता था वो इस बार मिलेगा 640 या 650। मतलब पिछली बार का 600 नंबर और इस बार का 650 नंबर लगभग लगभग बराबर है, लगभग लगभग।
मतलब पिछली बार जिसने मेहनत की और जो 600 नंबर लेकर के आया उसको इस बार 650 अंक लाना अनिवार्य था।
अनिवार्य था, तब जाके वो उस स्थिति में पहुंचेगा। ऐसा पेपर में तो नहीं था, यानी कि पेपर इतना टफ तो नहीं था, संख्या भी इतनी नहीं बढ़ी, तो ये बच्चे एकदम से कहां से इतने इंटेलिजेंट पैदा हो गए?
और इसका फिगर अगर बात करें तो 600 में जो लास्ट फिगर था 2023 का उसमें था उनतीस हजार तीन सौ अड़तालीस, इस बार इक्यासी हजार एक सौ नवासी, माफ की 179 हो गया, जिसमें इक्यावन हजार का डिफरेंट आया।
अड़तालीस, इस बार एट्टी वन, one seventy nine डिफरेंस आ गया। तो ये होना संभव नहीं है।
हम्म,
अच्छा, आप ध्यान से देखेंगे तो नीचे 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 जैसे जाएंगे, ये जो परसेंटेज गैप है कम होता जाएगा। वो इसलिए भी होगा क्योंकि नीचे जिन्होंने चीटिंग करी वो नीचे थोड़ी रहेंगे, वो तो ऊपर ही आएंगे, वो तो आप ही आएंगे, इसलिए डिफरेंस क्रिएट हो रहा है।
वो आप आएंगे।
अच्छा, दूसरी बात, इतनी एफआईआर आ रही है बच्चों की, लगातार इतनी आ रही है कि उनको रात को पेपर आ गया था। जब पटना एफआईआर में साफ साफ एक बच्चे ने एक्सेप्ट करा है कि रात को उसके पास पेपर आ गया था, एनटी ने उस समय हमें जवाब दिया था कि ऐसी कोई बात नहीं आई है कि पेपर रात को ही आ गया था, पेपर जो है बाहर तब आया था जब सारे बच्चे एग्जामिनेशन हॉल में घुस चुके थे, क्योंकि सारे बच्चे एग्जामिनेशन हॉल में घुस चुके थे, इसलिए चीटिंग होना उसके बाद संभव नहीं है, इसलिए उन बच्चों को सिर्फ हटा दिया जाएगा जो उसमें पंद्रह बीस बच्चे लिप्त थे।
सवाई माधोपुर में जिस स्कूल में दिक्कत हुई उस स्कूल के तत्कालीन जो प्रिंसिपल थे जिनको हटा दिया गया जयसिंह जोधा, उनसे हमारी बात हुई। उन्होंने कहा कि वो बवाल जो हुआ, वो दिक्कत जो हुई, वो इस विषय पे हुई कि जो लॉक होता है, जिस बक्से में पेपर्स होते हैं, वो लॉक जो है वो जीपीएस सिस्टम से nta को खोलना होता है। nta से वो खुला नहीं और पेपर का टाइम ओवर हो रहा था, उस वजह से हमने उसका तार काटा, उसके बाद जल्दबाजी में हमने पेपर बांटे। ये मानवीय भूल थी, उन्होंने एक्सेप्ट किया। लेकिन ये सारा का सारा जो परेशानी और व्यवस्था में दिक्कत हुई वो nta की जिम्मेदारी थी कि नहीं थी?
बिल्कुल थी। और मैं बताऊं, इसमें आज जो आप कह रहे हो इसको भी बताता हूं, जो बहादुरगढ़ जिस जगह से ये छह बच्चे ग्रेस में टॉपर आए, बहादुरगढ़ है ये जगह हरियाणा में, जहाँ पे रियलिटी में स्कूल है, उनके उनके प्रिंसिपल का आप इंटरव्यू सुनिएगा, उन्होंने बोला कि रियलिटी में जो nta है उसकी प्रक्रिया होती है, एक तो ट्रेनिंग नहीं करी गई लोगों की जहाँ पे भी सेंटर्स बनाए गए, प्रक्रिया होती है कि बैंक से इनको उस बॉक्सेस बॉक्सेस को उठाना होता है, जीपीएस से वो लॉक खुलते हैं।
झज्जर।
जब वो एसबीआई बैंक में गई लेने, तो एसबीआई बैंक में उनको एक बॉक्स दिया गया और बोला गया एक बॉक्स आपको केनरा बैंक से और लेना है। उन्होंने बोला हमें तो पहले बताया ही नहीं गया था कि नहीं आपका एक मटेरियल वहां पे भी है। उनके करीब साढ़े पाँच सौ बच्चे उनके स्कूल में थे, पाँच सौ चार या पाँच सौ आठ, और वो एक बॉक्स एसबीआई से लेके आई, एक बॉक्स केनरा से लेके आई। अब कुछ बताया नहीं गया कि कौन सा खोलना है। जब उन्होंने दोनों खोले तो पेपर निकला है एक हजार। जो दूसरा पेपर का बॉक्स था वो प्रैक्टिकली अर्जेंसी के लिए होता है, उन्हें कोई ट्रेनिंग नहीं दी गई।
हम्म।
इसमें प्रिंसिपल क्या करेगा? और प्रिंसिपल लगातार उनको अप्रोच कर रहा है, भाई हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, कोई उनके पास जवाब नहीं आया। जवाब नहीं आया तो उन्होंने उसको निकालकर केनरा बैंक वाला शायद उन्होंने पेपर दे दिया जो कि गलत था। गलत था, जब 40 मिनट बाद पता पड़ा तो उन्होंने फिर उसको चेंज करा, मतलब चेंज नहीं करा उन्होंने, उन्होंने nta के डायरेक्टर से बात करी तो उन्होंने बोला आप यही पेपर जाने दीजिए।
उनको बाद में पता पड़ा मीडिया से कि उनके सेंटर पे टाइम लॉस वाली बात कर दी गई है और बच्चों को इतने नंबर आ गए। उन्होंने बोला हमारे यहाँ टाइम लॉस कोई हुआ ही नहीं, एक मिनट का भी कि हमारा टाइम लॉस नहीं, आप सीसीटीवी फुटेज चेक करा दीजिए। उन्होंने खुद ने इंटरव्यू में बोला है कि nta ने साफ ये बात गलत बोली है कि हमारा टाइम लॉस हुआ है।
आपने जो फैक्ट PIL में डाले हैं पेपर लीक को लेकर के, तो क्या रिपब्लिक के दर्शकों को वो चीजें बता पाएंगे आप बेहतर तरीके से कि क्यों ये पेपर लीक की बात आप कर रहे हैं, चीटिंग?
पेपर लीक का एक सबसे प्रमुख जो एफआईआर दर्ज हुई है पटना में, उनके जो प्रूफ्स हैं सबसे पहले वो है हमारे पास वीडियो और ऑडियो के माध्यम से कई बच्चे जिन्हें अपन गवाह भी मान सकते हैं, ऐसे बच्चे हमारे पास बहुत सारे अवेलेबल हैं। तीसरी बात, डेटा बहुत आसानी से सुप्रीम कोर्ट को समझाया जा सकता है और ये बताया जा सकता है कि ऐसा होना संभव नहीं है। अगर ऐसा हुआ है इसका मतलब कहीं ना कहीं गड़बड़ी है। क्या डेटा सुप्रीम कोर्ट में मान्य होता है? बिल्कुल मान्य होता है। कंपैरिजन ऑफ डेटा मान्य है सुप्रीम कोर्ट में।
इसके अलावा भी फैक्ट्स अगर आपके पास हों जो आप दर्शकों के साथ शेयर करना चाहते हैं, क्योंकि ये फैक्ट जो हमने अपने दर्शकों को बताया ये नंबर ऑफ मार्किंग्स हैं, ये जो फर्स्ट स्कोर जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, महेश एक बार अगर आप ये दिखा पाएं, क्योंकि ये जो मार्किंग है ये नंबर्स हैं 720, 700, 680, 660। सर मार्किंग में बड़ा कंफ्यूजन था इस बार कि 720 में से 720 तो आ गए, लेकिन 719 वाला जो एक क्राइटेरिया होता है वो किस तरीके का रहता है?
वो 718, 719, ये बात मैं पहले ही बोल चुका हूँ, फिर वापस बोलते हैं इसको। ग्रेस मार्क्स की वजह से 718, 719 आ गए। मैं आपको एक सिंपल सी मैथ समझाता हूँ, शायद आप मेरी बात को समझ पाएं। मैं आपको समझाता हूँ इसको। अच्छा, तो मैं आपको समझाता हूँ कि असलियत में 180 सवाल बच्चे को करने होते हैं, हर सवाल 4 मार्क्स का होता है ये, और गलत करने पे माइनस एक मिलते हैं, माइनस एक मिलते हैं।
हम्म। हर सवाल 4 मार्क्स का होता है, गलत करने पर माइनस एक।
पूरा समझाता हूँ ताकि जो लोग नहीं दिए उनको भी समझ में आए। nta सवाल देता है 200, बच्चे से कहता है इस 200 में से 180 करने हैं, अटेम्प्ट 180 करने, 20 नहीं करने।
हम्म।
अगर कोई बच्चा पूरे 180 सही कर ले, पूरे सही कर ले, तो उसके नंबर कितने आएंगे? 720, 180 इंटू चार, 720 आएंगे।
हम्म।
अगर कोई बच्चा 179 सही करे और एक जो सवाल बचा है एक, उसको अटेम्प्ट ही ना करे,
हम्म।
अटेम्प्ट नहीं करे, अगर वो अटेम्प्ट नहीं करे तो उसने इसका मतलब और 179 सही कर दे तो इसका मतलब उसने 4 नंबर का सवाल छोड़ दिया, तो उसके नंबर कितने आएंगे? 716।
16।
पर वो अटेम्प्ट करे और गलत कर दे, रॉन्ग कर दे, वो अटेम्प्ट करे पर गलत कर दे, तो 4 तो गलत किए गए और माइनस एक और गलत हो गए, तो आ, तो नंबर कितने आएंगे?
गलत कर दे, माइनस होंगे, माइनस होगा, 5 नंबर कटेंगे, 715।
715। 718 कैसे आएंगे? आ ही नहीं सकते।
तो ये प्रैक्टिकल सिचुएशन है जो एक फैक्ट जो है वो हमने बताने की कोशिश की अपने दर्शकों को कि किस तरीके से मार्किंग प्रक्रिया होती है, किस तरीके से यहाँ पे गड़बड़ी जो है वो मार्किंग में दी गई। ग्रेस मार्क्स को लेकर के भी यहाँ पे जो कंफ्यूजन थी वो भी सारी नितिन जी ने क्लियर की। और जो 720 का पूरा एक स्कोर होता है 120 से लेकर के 720 तक, किस तरीके से 2023 में डाटा था 2023 के बाद 2024 में कितनी संख्या बढ़ी, किस तरीके से वो चीजें बढ़ बढ़ करके आगे पहुंची, तो ये तमाम जो चीजें हैं ये बताती हैं कि गड़बड़ी कहीं ना कहीं थी और उस गड़बड़ी में दिक्कत उन बच्चों को हुई जो बच्चे ना तो सुप्रीम कोर्ट पहुंच पाए, ना अपनी परेशानी किसी को बता पाए। सिर्फ उन लोगों की सुनवाई है जिन लोगों को सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन उन बच्चों का क्या जिनके गांव से सुप्रीम कोर्ट की सड़क जो है उसकी दूरी जो है वो बहुत ज्यादा दूरी है, और इसको लेकर के हम ग्राउंड रिपोर्ट भी कर रहे हैं, फैक्ट भी बता रहे हैं और उन बच्चों की आवाज भी उठा रहे हैं जिनकी परेशानियां हैं, जो दुविधा में हैं, उनको लेकर के हम यहाँ पहुंचे थे और नितिन जी से बात की। वीडियो जर्नलिस्ट महेश के साथ अमरदीप शर्मा, रिपब्लिक टीवी।
अरे बोल रे साथी हल्ला बोल।
neet एग्जाम 2024 में जिस तरीके के सवाल उठे और उन सवालों के जवाब अब सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अलावा 24 लाख बच्चे जो हैं वो पूछ रहे हैं कि आखिर ऐसा संभव कैसे हो पाया। रिपब्लिक की टीम हर ग्राउंड रिपोर्ट कर रही है, हर फैक्ट को जानने की कोशिश कर रही है।
हम ये भी बोलेंगे कि जो ग्रेस मार्क्स वाला मुद्दा है और जो ये लीकेज वाला मुद्दा है, इनको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये बिल्कुल जुड़े हुए हैं साथ साथ। ऐसा भी हो सकता है कि जो ग्रेस मार्क्स दिलाए गए हैं जिन सेंटर पे, वो भी एक स्ट्रेटेजी का पार्ट हो। 2023 में करीब 20 लाख पचास हजार बच्चा बैठा था। ये संख्या बढ़कर 2024 में 2024 में संख्या करीब करीब 24 लाख हो गई। पिछली बार 1742 बच्चे थे, इस बार 8000 है।
हम्म। मतलब 680 में 1742 बच्चे रैंकिंग थी 2023 में, इसमें 8874।
बयालीस रैंक और इस बार 8000 है। आप समझिए कि कितने गुना, पांच गुना छह गुना से भी ज्यादा बच्चा एकदम से इंटेलिजेंट हो गया, 500 600 टाइम्स।
अरे नीट भर्ती परीक्षा रद्द करो।